हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ बिसमिल्ला रख्माइब रहीं नाजरीन मैं हूँ आसमा शिराजी प्रोग्राम है फैसला आपका और एक फैसला थोड़ देर पहले कौम इसम्ली के अंदर भी हुआ जिसमें ना एहल शक्स पार्टी सरवरा बन सकता है इसको ना रखने के लिए बिलको मुस्तर्ट एक सो तरेसट के करीब रखी ने इसम्ली जो के कम कम नजर आते हैं आज इसम्ली के अंदर लेकिन वो नजर आए और उन्होंने मिया नवाज श्रीफ के लिए गर इसको हम कहेंगे कि परसन स्पेसिफिक है यानि एक श्रीफ के लिए है फर्दे वाहिद के लिए है तो उन्होंने ये वोट किया और जमहुरियत में जाहरा है अकसरियत की राए ही मानी जाती है और ये वोट उनकी फेवर में आया और यूं फतायाब हुई पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज और उनके सरवरा मिया नवाज श्रीफ जिनको एक सो तरेटी आज अददी अकसरियत या हिमायत मौजूद है उनके लिए ये काम्याबी है या नाकामी है ये तो बिल्कुल हम इस पे बात करेंगे बहस करेंगे और लेकिन जो एक कहा जा रहा था कि अददी अकसरियत नहीं है कोई कहते च्छास्ट अराकीन है जो के पियमेलन के अलग धड़ा बना रहे हैं कोई पच्चीस की बात करे थे कोई पच्पन की या नि जितने मूतनी बातें लेकिन आज जो ये सामने आया है सूर्टेहाल इसमें उनकी अकसरियत बरकरार है आज बताते चलें कि ये जो सूर्टेहाल है इसके अंदर बहुत सारी चीज़े सामने आई जिनको आप स्क्रीन पे देख रहे हैं उन्होंने अपोजिशन के साथ खड़े होके इसको मुस्तरत किया यानि उनका ये कहना था उसके हक में वोड दिया कि ये नाहिल शख्स जो है वो पार्टी का सरबरा नहीं रह सकता जमाली साब बसद एतराम बहुत दिन पहले अगर आप ये फैसला करते तो बहुत ही अच्छा होता लेकिन इस वक्त जब के पार्टी की टिकेट के उपर आप है ये फैसला क्या है इसके उपर भी जरूर बात करेंगे और उसके बाद ये काम्यावी जिसके की बात की जा रही है उसको celebrate भी करी है मरियम नवासाईबा के tweet पे tweet आ रहे हैं उख एक शक्स एक शक्स और तमाम का तमाम जो मामला है वो एक शक्स के favor में ही हो रहा है और वो ये कहती है ये एक शख्स को सब मिलकर माइनस करना चाहते थे लेकिन ना कर सके क्योंकि वो एक शख्स ना था बलके एक नजरिया था वो नजरिया चार साल तक अगर हमें इसेमली के अंदर नजर आता तो कितना ही अच्छा होता कितना ही खुशनुमा होता और ये नजरिया जमूरियत जो है वो आज आपको नजर आ रहा है काश ये चार साल तक ये नजरिया पाकिस्तान की कौम एसेमली के अंदर नजर आता रहता इस पर भी जरूर बात करेंगे और उसके साथ साथ ये तो काम्याबी हो गई हुकूमत की लेकिन जो नाकामी है वो आज भी बरकरार है नाहिल शक्स पार्टी का सरवरा बन सकता है लेकिन नाहिल हुकूमत कैसे हुकमरानी कर सकती है लेकि सूरत इस वक्त हुकूमत की मुकमल नाकामी है आज सुप्रीम कोट ने सुमोटो लिया है सुप्रीम कोट कुछ करे तो करे हुकूमत कल तक हमें लगता था कि बेबस है आज हमें लगता है कि हुकूमत धरने के मामले को निम्टा नहीं नहीं चाहती है और तो और आज कैप्टन सब्दर साब ने अपनी खाइश का भी इजार वो भी इस जो धरना है उसके अंदर शरीक होना चाते हैं और होंगे बारहल उसके उपर हम बाद में बात करेंगे इस वक्त हमाई साथ मौजूद है सेंटर मुरतजावहाब साथ जो के पाकसिन पीपिस पार्टी के सैंटर है बहुत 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 Šुकरिया हमाई सासे हाफिज हमदुला साथ जो के सैंटर है बड़ी जबर्दस तक्रीर इनों कल सेनेट में किये धरने के उपर हम उनसे आज भी बात करेंगे शुक्रिया सेनेटर जावेद अबासी साब पीमलन के सेनेटर है और जनाब हामिद खान साब जो के पाकिस्तान तैरीक इनसाफ का जाना माना चेहरा है नाम है बहुत बहुत शुक्रिया खान साब आपकी तश्रीफ आवरीका सबसे पहले हाफिज साब आपसे शुरू करती हूं उसकी वज़ा है उसकी वज़ा ये कि एक तो आपकी पार्टी साथ खड़ी हुई आज वोट भी दिया अपने साथ में और ने के उपर भी आपकी ये राय है कि ये हुकूमत को बेबस करने के चक्कर में हो रहा है सब कुछ आप अभी भी इससे इतफाक करते हैं बिसमिल्ला रह्मान रहिम कल वाकी मैंने सिनेट में इस पर बात की दोनों पहलों पर भी मैंने बात की के दरना क्यों हो रहा है और दर्णेवालों का मतालबा क्या है? डिमाट क्या है? सिंपल सा मतालबा है कि जो रपोर्ट राजा जफरलक साब की सरवराई में जो कमेटी बनी जो रपोर्ट बनी उस रपोर्ट को मंजरे आम पर लेकि पर लाने में पार्लिमेट ने नहीं बनाई एं, ये पॉडिशन पार्टी नहीं नहीं बनाई नों की सजेशन पर बनी एं, लए इति हाधी जमात की, बलकि येMe airline की क्यादत की अपना फैसला था, सेर बराएं में, कमेटी ने रपोर्ट मुकम्मल करके, मैं सब जब लंदन नहीं थे, वहां कुछ आयान हो जाएगा अगर रपोर्ट वही रपोर्ट है अगर उसमें तब्दीली ना हो जाए रपवूर्ट वही रपोर्ट है तो ति पर उसमें सिर्फ जैद अअमिद नहीं होगा कुछ और नाम भी होंगे अदब के साथ मज़बा की अक्षा सब्सक्राइब तो उन भी हो उसकती है उसमें तो इसलि Lore经 किता हूँ कि-, मस्यलह का यह हल हो जायगा, यह धरनाखा खम हो जायगा दुस्य बात यह कि मैंने धरनिय 하지 के भारे में जाइ का मौरा ना रज्वी साहब के बारे में वो एक अलिमी दीन है उसका इतिराम करते हैं एक मिक्तब भीत नक्षी है और हनका जो दिमान है जो मेंट है किसी ने इसकामिकार्ट ही से लाइन गो बात ने की जब सेनट में आया सब से पेले यह था आप विन्हें इसको उटाया था अप रिकर तो मैंने उट आँसको उस वक्त भी आप रिकाल देखे कि किस किस ने इसकी मुकालिफ़त की लेकिन उस वक्त मिझे हकूमत ने और जायद हमेद ने राज जफ रलक साब जो कह जा है उनों ने अपूर्ट किया ठीक मैंने असाथ किया लेकिन बात ये है कि ये उस वक्त भी मैंने सवाल किया, चोंग चोड़ा, किस मक्सद के लिए चोड़ा, क्या कोवी सालिमित को खतरा था? तो वो खलती थी ना, सिन्ट साभ के रहे हैं गलती थी वो दुरूस्त हो गई वो गलती थी अब बात यही है, मैं यह किराओं कि जो दर्णा है, इस से वाकी इसलामी, शरी, इनसानी, जो पर गुंबर आले सलाथ वासलाम के रिवाया है, अलमस्लिम मनसलिमून मिल्लसानी हो द मैं ने का आलम की शान से खौब हूँ मैं हूँ, मौलाना फजरामान हूँ, मौलाना रजियु जो भी नाम हूँ, हर इनसान के लिए ये बहुत बुरी बात है कि वो गाली दे किसी को, और दूसरी बात नजायज ये है कि गाली में देता हूँ, और मेरे साथ बेटे हुए आपको क्या लगता है कि ये हुकूमत ये मसला हल करना चाहती है, कल सब इस मसले को हल करने के लिए जो कमेटी बनाई उसके अंदर तमाम मकाते फिरके हैं, उनके लोग डाल दिये गए, ये तो मतलब बहुत बढ़हावा देने वाली बात है, जिस तरह से हो रहा है, हुकूम जमहूरे जम्हूर तो तब टाकतवर होगा जब आप पारलेमान को पारिमान को पार्लेमान को देंगे, और आज आज पीपल्स पार्टी के अकाबरीन थे उन्हें इसी इच्व को रेस किया कि साबग वजीर आजम कितनी बार जमूरियत के जो सबसे बड़ा टाकत का मंवा ह उस मेह दे कितनी बार उने पारलिमान को फ़र पीपस पार्टी का तो अलमिया ये है कि जो भुटो साब ने शिर्क निकाली थी आज मिया नवाज श्रीफ उनकी पार्टी उस शिर्क को निकाल रही आप तो उसको दिलवाने के लिए बड़ी खुबसूरती से मैं समझता हूँ जाहिद हामिन ने बड़ी खुबसूरती से इस चीज़ को ट्विस्ट करनी भुटो साब ने जब अबड़ो की चीज़ को खतम किया था तो उस जमाने में 62 और 63 की डिसक्वालिफिकेशन नहीं थी यह 62 63 की डिसक्वालिफिकेशन 1985 में जनरल जिया क्यामराना दौर के अंदर अब्डो तो देखें एब्डो 1962 63 में इंटिडूस कर दिया उसमें नहीं था ना सिर्फ इन दो शिकों में नहीं था लेकिन पार्टी सर्ब्राहों को तो उसमें बैंड किया था ना आसमा हाँ 63 की सादिक और अमीन की डिसक्वालिफिकेशन नहीं थी यह आई हैं 1985 में जब एट अमेंडमेंट जियावलक साब ने इंटिडूस कराई थी उसके बाद चूंकि यह डिसक्वालिफिकेशन बाई गई गई तो इसलिए भुट्टो साब के कानून का मिसाल देना जायज नही ने जो 2002 में पुलिटिकल पार्टी और इंटिडूस कराया बार-बार कहते हैं कि वो मौतरमा स्पेसिफिक था और अप अगैन हिस्ट्री को चेक कर लें कि बीबी शहीद के ओपर कोई कन्विक्शन नहीं थी उसों मिया साबी कन्विक्टिट थे लिकिन वह उन्होंने बनाय है वो खुद कहते थे कि मैं जब तक हूँ मैं देखता हूं कि कैसे वो पाकिस्तान वापिस आते हैं उनके इंट्रिव्यूज है ऑन रिकॉर्ड ये बात थी जैनल मुशरफ तो कुछ भी गहते हैं मैं तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का स्टान नहीं रख रहा हूँ नह को याद होगा मिया नवाज शरीफ सन 2002 में उस ओदे से हट गए थे मिया शाइबाज शरीफ को अनने पार्टी का सदर बनाया था और जाइब को अनने एक्टिंग प्रेजिट बनाया था तो मैं कहता हूं रिकॉर्ड की दुरूरी है कि हमें पीपल्स पार्टी को कभी भी इ अच्छ नहीं किया और एक चीज़ और कि आज शाइबारी साहिबाने अपनी फ्लोर ऑफ बड़ी एक स्पेसिफिक बात की कि अगर हम स्पेसिफिक चीज़ों पर बिलीफ करते हैं परसन स्पेसिफिक चीज़े हमारा ताग तुम्या नवाज शरीफ को जो कदगन थी लिए शाइबारी साहिबाने ये भी तो रिफ्यूज नहीं किया ना कि दोजार चौदा के अंदर ये इनिशेट हुआ था कि इसके अपर डिसकेशन होना है उन्हों ने ये भी नहीं कहा कि हमें ये कहा गया कि आप ये जरूर पढ़ लीजिएगा मैं काम आसान कर रहा हूं तो उन अजिज मेमराम में गनाई किया मगर उनको फिर भी पढ़ना तो चाहिए था ना उनको अचे था कि कमेटी में क्या चल रहा है मेरे खाल में अब लोगों को लोगों का अंदाजा हो रहा है किस तरीके से फ्लोर ऑफ दा हाउस ये वो गलत बियानी करेगा जो कि अभी हाफ़ साथ ये पार्टी सरब्राहों को जब तक अवाम नाहिल ना करें कैसे उनको नाहिल किया जा सकता है जब दो जा जा है उसमें जाहर है कि अजब पर मुधा जाएगा तो अदालत के वपार करेगी तो उसको जैसे नहोंने कहा कि आर्टिकल 62 की जो शिक थी सादक रमीर उसक्स 30 के उपर और उनने उनको नाहिल करार दिया है. तो अवाम अवाम का एक और माम लाओ लोगे केसिस्ज चलते हैं, तो सुर्वी नहीं है के हर केस जो है, वो अवाम ने फैसला करना हो, अदालतों ने भी फैसला करना होता है. इस तरह से तो निक्सन जो था, वो अबहत्तर में प्रेजिन्ट एलेक्ट हुआ था 49 स्टेर्स रीद कर रिकॉर्ड उसे एलेक्ट हुआ था लेकिन उसके बाद जब उसके खलाब वाटर गेट का स्केंडल बाहर आया तो उसको अदालते मुठरक हो गई थी अदालतों नहीं उसको मजबूर किया था क्यों रिजाइन कर दे वोगिए अदालतों ने कहा था कि वाटर गेट से रिलेटड जितनी डिसकॉशन था वाइट हाउस की ओवर हाउस ओफिस की वो सारी की सारी जो है वो अदलत के तुझ कि आ अगरा नहींड करना पदा है उन्म और फिर वो जब अदलत के सामने वो फैस नहीं कर सके तो रिजाइन करना पड़ गया यह दो चीजों को मिक्स नहीं किया जाता एक तो ऐलेक्टरल सिस्टम है वो अपनी जगा है लेकिन अगर कोई शक्स कोई उफेंस कमिट करता है कोई शक्स आईन की खलाव वर्जी करता है कोई शक्स डिस्क्वालिफिकेशन इंकर कर लेता है तो अदालतों ने अपना काम करना है अच्छे यह जावेद भाई सब वैसे क्यों यह बतलब ठीक है आपके यह कानून साजी बाद में की पहले आपने निशेट किया इसको लेकिन यह ऐसे लगता जैसे अदालत के मकाबले पर रोक सको तो रोक लो बिल्कुल ऐसा नहीं आया है यह इसकी एक स्ट्री है और उसे स्ट्री में चोंकि काफी दफा बात वाकफ है और अमारे साथी भी वाकफ है और ना सिर्फ टाक शो में विए स्ट्रेट अपकस्णान में भी हमने इस पर डिसकस किये हमारा यह मौकिफ था और यह सारी जमाते हमारे साथ अगरी थी बिलकुल आपने मतज़ाव आप साथ से सीख सुख अब अलादर बात है कि आज उनका जवाब जरा मक्तलिफ है कि ये हजूब खान साथ ने डाला था सियसी जमाते है और पाकस्तान की ऐसी तारीख है कि ऐसे काम होते रहे हैं कब नहीं सियसी जमाते तोड़ी गी है कोंसी जमात नहीं तोड़ी गी है हम सारे इस बात से वाकिफ हैं फिर सहमते थी करका अस्टूशन आगया पार्टिया प्रो ड्मॉक्रसी नजर आती है ना इस वखत बौत सरी चीजे और इस वखते वने बनागे वब भूरी जब तोड़ी जुके आज बहुत सरे उपे साग तोड़ी दहीं है अब जोगिए जोगे जोगिओं ने आपस सार निया तो पर वापिस आब रहे तोड़ कि जमार और बाकी लोगों ने साथ देके एक सब्सक्राइब तो उसके स्थी थी कि जुर्फकार यह जो अभी एक सेवंटी थी कि कांस्टूशन में 62 63 बाद में 85 में डाली किया है 85 के बाद भी इनकी काफी दफार अकूमत आई है कभी नहीं का गया कि अगर जुरूत हो थी कि थी पौलिटिकल अप्ति रिएक्ट में तो ऐस बियूजर नहीं कूल नहीं पर वेज में शरद साबने आके किया है आप तो आपको कही होची के भी नजर आएंगी अब जब वहाँ से पास हुआ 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 है और मेरी कमेटी भी आया जुए है यह इनकी मुझूद्गी में हमने सारा हमने कोई 41 क करीब अमेंडमेंट की इस का शर्म आपके निज श्टक यह उने एक शबूर्यद को अापको बहुत निए निए पर यह अगर ले लो मेरे भी कुछ से रुकावटे हैं यहां से शुरू किज़ेगा एक चोटी सी ब्रेक लेते हैं ब्रेक के बाप वापस आते हैं कि यह मामला हो क्या रहा है अंद्रूने खाना पीपस पार्टी अपने गुणा दोर दोर है जो उन पर इल्जाम लगता था फ्रेंडली इनको मौका दे रही है कि यह पार्लिमेंट के अंदर रहे है उसको मजबूत करें उसको और मजबूत करें ब्रेक के बाइस पर बात करेंगे वेल्कम बैक नाजरीन ब्रेक में भी जावेद अबासी साब बड़े एकसाइटिड है और आज इनकी एकसाइटमेंट के जो लेवल है वो बहुत ज्यादा है आप बात कंप्लीट कर लें फिर मैं बाकियों के पास भी हूँ मैं यह कहा रहा हूँ कि फिर मारी कमेटी में आया फिर चला गया सेरड के अंदर सेरड के अंदर आखरी वक्त में जब यह पैसेज पे था तो चोज़ी इतजास सब खड़े हो नहीं यह में लाई है उस वक्त यह दोजास चोदे में जब कमेटी मनी थी और दोजास चोदें से लेके यह जो इंटर्ड्यूस कराई थी इतजाज ऐसन साब ने यह नाजरीन की याद दिहाने के लिए वो आप लोगों ने मनजूर कर वाई नहीं मनजूर嫌 हमने रिजयक्ट में रही हैぎ है कि नाहे है रिज़ट कराई थी यह मामला चला गया आप पास होगी इनने चुंके सेणेट में पराबलम वहा है आए है कि सेणियमें इनकी एक्सारियत थी ये चाहते तो ये सेंडर में जमाते हमारा रोखती ये नहीं हो कि ये उस वक्त इनके नसीब अच्छे हैं ये क्या मसला है मुझे तो ये समय हो रहा है इस बाखी भी शामिल कर ले ना उसने ये हुआ कि इन पर लोगों का प्रेशन पड़ा इन पर मीडिया का प्रेशन सब्सक्राइब के लिए अगर निशनल संब्ली ने ने पास कर दिया इन पहले क्या का इनकाई की मीटिंग बला है सब्सक्राइब का अगर बिल नहीं पास होता सैनेट के अंदर तो फिर वो तर्मीम है आईनी तर्मीम है तो वो खतम हो जाएगी उसका क्या मस्तद्म होगा जा है अगर जब सेनर्ट में पेश होगी होगी और डिफीट हो जाती है बस उसमें रिकविसिट मेजारिटी नहीं आती तो वहां पे आपको कामयाबी मिलने के चांसिज नहीं है यह यकीन है यह जमात बख्वजूद है इसने पीपल्स पार्टी यह पाकिस्तान में चाहेगी कि एलेक्शन ट्रास्पेरेंट हो वक्त पहों यह एलेक्शन से नहीं बागेंगे और यह हमारी सपोर्ट करेंगे आप वाकिछ चाहेंगे मैं जवाब दूँ इसका चाहेंगे ना बिल्कुछ एप्शूटली देखें पीपल्स पार्टी का तो स्ट्रगल ही है कि इस मुल्क में रहनी चाहिए हमाई स्ट्रगल ही रही है और एलेक्शन टाइम पर होना चाहिए तेंगे दो चार बातें हमने रिजड करा दिया ये लेवल एसवात इनके कॉन्फिडेंस का अपनी हुकूमत के अंदर ये क्या लोगों के मसाइल हल करेंगे अब आजए हैं आपके अददी अक्सरियत सेनेट की ये भी एक बड़ी घलत बात है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जब दो हजार बना थ तो बिलकुल सिंगल लार्जिस पार्टी थी उसके बाद बाबार रवान साब हमारी पार्टी को छोड़के चले गए उनने पी टी आई जॉइन कर ली हमारी सीट वह खाली हुई उस सीट पे इनके आसिफ किर्मानी साब आ गए इस वक्त ऐस वी स्पीक पीमल एन जो है सेने की सिंगल लार्जिस पार्टी है फैक्ट को दुरस्त करें अमाँ से वो तो कह रहे हैं कि हमने इसलिए तो अमेंडमेंट करवा दी थी जो पिछली थी लाव बना दिया वो इसलिए वारे और यह तादार तालिए बनती है बाकी अपोजिशन की अक्सिरियत ज़्यादा है हम अपोजिशन की बात करते हैं अददी अक्सिरियत की जब बात करते हैं तो इनकी मजोरिटी वहां बें बनती है अगर फाटा के अरा की मैं यह जाना चारी हूँ कि मश्रूत तो नहीं होगा याप हलका बंदियों के वोट करेंगे कि कल भी इस बात पर बात की थी जो मेरे प कौम को सपोर्ट नहीं किया अब धें कल अमारी पॉलिटिक्स है अचा हाफिस साब आपकी बारी आने लगी है लेकिन मुझे टाइम चेक पर जाना है टाइम चेक के बाद फॉरण आपके पास आती हूँ यह मामला अददी अक्सिरियत का तो है लेकिन बंदों को गिना करते हैं तोला नहीं करते तोलने वाले लोग फैज़ाबाद पर बैठें उस पर बात करेंगे ब्रेकर वेलकम बैक नाजरीन एक दवा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं अच्छा हाफिस साब धरने से आपके साथ बात शुरू हुई थी और धरने पर दुबारा आपकी बारी अगई है यह अभी जो पीमले न उचल रही है आपके ख्याल में इनकी कामियाबी है या यह नाकामी है असल में जो कि इस वक्स उर्टेहाल है सुर्ई मैं हजब कर देते हैं परलेमान इस जुबान नहीं है खुश है यह जमपिंग अप उसको अंग्रेजी में मैं उच्छी बना रहे हैं साथ खुश ही नहीं हम लोगों की वो बाते कहते हैं कि लोग नहीं है तो आज हमने दिखा दिखा दिए है तो मैंने हजब कर दिया कारवाई में से तो हाफ़ साथ वैसे अश्रमा बिपिश बन्याजी असूली बात यह है कि आज जो कुछ हुआ मैं अपने जमीर की बात करता हूँ बहुत अच्छा हुआ क्योंकि बात यह है कि इस मुल्क में हमेशा सहस्त को मैनस करने की कोशिश की जा रही है कभी डंडे के कभी कलम के जरीए कभी इस किसम की अक्सरियत के जरीए कोशिश हो रही है जैसे अभी सीनट में जो कुछ हुआ वही चीज अपोदिशन लेके आया है देखे यह लाया था यह एक उसूली बात है आपने भी की सब के था हम लेत-ुलाल से काम लेते हैं जर्नला यूब का लाय हुआ कानून ता किस मकसद के लिए सैस्ट को माइनस करने के लिए सैस्ट में हामित खान है अबाशी साहब है मरतुजा वहाब है आफ जाम्दूल्लाय कोन है यह कोई सवाल नहीं है बात है शैस्ट की माईनस कर रहा है । और को जो ने इस मर्क में माईनस वह लोग कर रहा है जिसके पास बन्दू का है और हमेशा बन्दू को ताफ़े दिया है खलम ने तौर बेकिन अछा स्वियर तनिया कार यह जो हम आधान है इसलिए जम्हूरियत तनजल का शिकार हुआ, नहीं, सहसे दानों ने भी माहूल बनाया उसके लिए, किसी ने किसी शकल में वो भी इसर है, पास हुआ, जो प्रिपस पार्टी वालों है, देखे सीनट में अपोजिशन के पास अक्सरियत थी, जुम्हे की नमाज से पहले में उसर फोटी थी, ख Pen थान तरी के इसर लेने जो आप अब जो लाष्ट में एक वोट से जीद गया हुकूमत, वो उसकी वोट से, आतिक शेख के वोट से, तो कैसे जीद गया है, आगर आपके वोट पुरे हो थे, फोर्टी टू, फोर्टी तू, फोर्टी तू, तो पिर नह क्कामassen की बात है माइनस सैषड को माइनस करना गूम का फर्मूलम माइनस करनाLC किसका फर्मूला है यह कौन कोन है के बैन्सीर माइनस होuing कौन है के जुल्फाकारालिक बटो माइनस हो कौन है Cya bearing साथ माइनस हो हमेशा कि कर्उप्शन की बिनिया पर नहीं हुए यह नहीं कहा का कि बेनाजीर और मियाना शरीफ दोनों सिकूरिटी रिस्क है यहाज़ा इसको मुल्क के अंदर नहीं आना चाहिए तो फिर बोही मिया साब जो है वो काला कोट पैन के जब जाते रहे मैंने तो यही का कि वो भी खलत हो रहा था यह सियासतदान खान सब आप अग्री करते हैं हाफिसाब ने बिल्कुल बहुत अच्छी बात किये एंड आइ टोटली अग्री विधियों के यह सब कुछ जो है स्यास्वरणा आयला कार बनते रहें लेकिन कोई और है जो डूरिया है ला ह्ला रहा है यह दरना खतम हो सकता है यह सिर्प हकूमत की नाकामी न्यां थे तो र्यास्त की नाकामी बनता चला जा है देखिए धरने वाली बात जहां तक है ये तो नदर आता है कि हकोमत भी इसमें पूरीता मुलविस है वो चाहते हैं नहीं कि क्राइसिस खतम हो क्योंकि आप देखें नहीं किंसिस्टन कांटरक्ट जा रहा है जब से मिया साब को नाहिल करार दिया सुप्रीम कोड ने तब से जो डिशी के खलाफ एक मुहिम चला रहे है और मुल्क में बहरान पैदा करने की कोशिश हो रही है अधीद दानिस्ता तोर पे हो रही है तो अगर कोई बना बना है बहरान को मिल तो उसको फिर देरपा करने कोशिश करते हैं आप को लगता है ये डीरेल हो सकते है अगर हलका बनिया अड़ गई मतलब उसका तो टाइम है और ये सब कुछ चलता रहा है ये धरना प्लस होता चला गया बहुत बड़ी जयाती ये होगी कि अगर आप सेंसस को माइनस कर देते हैं जो लेटर सेंसस है तो आप नाइट सेंसस पर एलेक्शन कराएंगे बीस साल पराने सेंसस पर एलेक्शन कराएंगे जब कि आप एक चीज तो वैसे भी जैसे कुछ सूबों में सीटें बढ़ गई एं कुछ सूबों की सीटें कम हो गई था तो यह तो उन सूबों की साथ जाती हो जाएगी जिनकी सीटें बढ़ी है तो मैं समझता हूँ कि इनको ये अपनी सारे चपकलिश को खतम करके जो भी है जैसे भी है जिसना मुर्सा साब ने कहा है वो खतम करके ये बिल तो पास का अमेंडमेंट तो पास होनी चाहिए पर झामने हलका बनियां के मताबबक हो और ने सेंسस के मताबबक कुछा नोगे चाहिए कि इसना झेएक कि इस नहीं वार शक्वास हैं सेनेट में अखडी हो जाए तो फिर तो हमें बहुत बड़ी कुवत मिल सकती है कि हम पास करवा सकते हैं तहरीक इनसाफ तो टोटली सेनेट में हमारे असाथ वो उनने आना ही बंद कर दिया है दो दिन तो कह रहे हैं वो नहीं है यह मैं सब्सक्राइब कर दो हमें अगर यह चीज इसको रिलेट करें कि धरना चल रहा है धरने बढ़ते चले जाएं मुतालबार हुकूमत इसी तरह से ले तो लाल से कामले जिस्ता से ले रही है अदालत कह रही है कि इनको उठाएं और वो नहीं कि डिले का सबब बन सकता है और उपर से हलका बंदियों का मामला भी तैना हमेद साब के आरग्यूमन को आगी लिगे जाऊंगा कि नालाइक की हुकूमत की है ना क्योंकि हुकूमत को ये नालाइक की फिवर करी है इस वक्त देखें जब से धरना पिछले 14-15 दिन से चल रह था मदा इतना हमारे लिए हैसल है जो लोग बिचारे अंबिलेंस में मरीज है स्टूरेंट्स है जो डेली वेजर्स वाले है आपकी मेट्रो वगएरा नहीं चल पड़ी तो प्रॉब्लम है इस प्रॉब्लम को रिजॉल्फ कौन करेगा क्या को कोड करीगी रिजॉल्फ ये वे इस इशू को रिजॉल्फ औरे या थे कौझ टचिके विमा सिम भी बाद जे पेपर्स पार्टी की खाति की जमाने में पिपर्स पार्टी की जमाने में तहर अल-काद्री आया या नहीं आया है चार दिन पाच दिन का धर्ना л तो आया नँ Ellis नँक장 की उनना कि लिजु पर कड़ी दी आप पॉजिशन उस वत क्यों हकूमत को सजेस्ट नी करते थे कि गोलियों और बारूद के जरी उनको हटा क्यों नहीं करते हैं अलाएंकि उन्हें पर चलाई की सेकर्टेट पर चलाई की पी टीवी स्टेशन पर चलाई की पार्लिमेंट के दूबगाड बनाया अगर हम यह करते हैं तो अभी हुकोमत को ऐसा नहीं करना चाहिए तो पृट्लाई भी करनी एँड़ी आप करेंगाए अब आप आप मिद्मी ज़स्ट नीगोसिशन करेगा हुकूमत करेगे ना तो फिर्टी हुकूमत क्यों नंबर एक नंबर दो जो एक्सबएस इस दिन जो 126 दिन का धरना था उसने इसलामबाद पिंडी को मफ्लूज नहीं किया था कोने में और अधा परेड ग्राउन पे ये जो है आपने दो शहरों के बीच में एक बड़ी स्ट्टीजिक जगा है उसको आपने मफ्लूज कर दिया आपने है यही तो सबसे बहुत सब्सक्राइ कि रिट को लोकल अड्मिनिस्ट्रेशन को हुकूमत रेप्रेजेंट करती है ऑपोजिशन डिक्टेट नहीं करेगी हुकूमत साथ नकाम साथ नहीं करेंगे यह तसलीम कर लें आप कौमी इसम्ली में कामयाब हो गए लेकिन वहां पर आप जाए प्रायॉरिटी सिर्फ यह में आगे क्वेशन मार्ट में जालाएं मेरा बाई है लेकिन आज जो इसकी आपके मुस्पेन रहता है यह आपकी खुशी हमारा गम नहीं मैं गम का लिए देखें यह बिलकु ठीक बात है कि इसमें कोई शक्षा कि नहीं कि बोट बड़ी तक्रीफ है लोग हमारे पस दो आ चाकत के जिर्याट आया जाए यह लोगों से बात की जाए और उनको समझाया जाए जाए चले अब दूसरे पर आगए मुझा कर रहे हर लेवल पर कर रहे हमने चाहते कि कोई नुक्सान हो हमने चाहते कि हमारे यहां पहले से बड़े चैलेंज पाकस्तान के दोर यह जो यह चाहते कि उस वजीर को निकालें जिससे यह गलती हुई है किसी और नहीं कहा यह आपकी तो फिर हम कैसे कहें कि आपकी हुए इस मसले को हल करना चाहते है लिए आसमा मैंने रात को भी का था कि यह दिखा जा सकता है एक यह है कि मेला फाइडी थी और एक यह यह थी कि गलती है और यह उस मेसेज उनकुफटों के लिए भी जाना चाहती है जो चाहती है कि हम ऐसा काम करें मैं आज भी कह रहा हूँ कि अगर किसी ने जान बुछ की वाया उससे यह बात सामने और उसको सिर्स्तिवाने जाने जाने लिए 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 अगर गलती हुए तो पूरे पार की चाहिए अगर. मैंने वो जिनिवा का वो पूरा तक्रीश स्पीच भी उठा है। यूनिवर्सल आलमी एक अधारा है। यूर पी है जो भी है। वहां हमारे डिलिगेशन भी है पाकिस्तान की वहां अमरिकन डिलिगेशन भी है। उन्होंने सबसे पहले एक है कि खत्व कानून और तुखीन रिसालत का कानून को पाकिस्तान में खत्म किया जाए। और जो अमरिकन सफीर दोजार दो में बात करना है। कि ही ओसब कमीटी थी हुए पिर यह चीषिस को्मी असंबली में आई पिर यह लाइन्सिस कमेटी में अगी सेंट से ओकी है। तो फूब जिम्मधार है आपका मैं जिम्मधार है। कर दो क्या फूसूर है प्रोफिश की जा रही है अगर उनके साथ जाके बैठेंगे तो क्या अभी तो रभी नवल शुरू है इसमामले को आमाना मन के साथ लगता है आपको लगता है कि ताखीर का सबब हो सकता है अगर इसी तरजल से जलूस हो और पी टी आई तो कहीं इससा टेंड करना चाहिए और रिजमेदारी हकूमत की है देखे ना कोई हकूमत अपने जमे बरा नहीं हो सकती है अब देखे ना अदालत ने भी हुकम दे दिया है अब तो सोल मोटो ले लिए है फाई जिसा साथ में सुप्रीम कोड ने भी लिया है लेकिन अलहौर असलामबाद हाई कोड का तो हकम मौझूद है अचाहा उस पर भी किसने अमल दामत करना देखे अदालत तो हकम दे सकती है लेकिन उस उस पर उसको एक्जिक्यूट तो वो कहते है जी वो तो साधिश होई थी ये भी साधिश हो सकती है बात यह है कि हर तरीका होता है वो तो मौल टाउन हमाले जो कुछ हुआ वो तो बहुत बतकिस्मती है वहाँ तो कोई ऐसी सूरते हाल ही नहीं थी कि उन पर गोली चलाई जाती है वो तो अपने हाथे में प्रोटेस्ट कर रहे थे उनको प्रोटेस्ट करने के लिए एक आल्टरिनेटिव जगा भी दी जा सकती है बार सूरत अगर कामीन अब में भी हैँ नहीं जहीं बस्ट टार करत दो कि अधसी नगया है विए है है कि आप सकते है